आज आज सुप्रीम कोर्ट में ने श्री आलोक वर्मा और कॉमन कॉज की याचिका, जो कि CBI में जो फेरबदल किया गया है सरकार के द्वारा पिछले तीन दिन के अंदर, उस पर आज सुनवाई करी और सुनवाई के बाद ये आदेश दिया है कि जो CBI डायरेक्टर आलोक वर्मा के खिलाफ जो CVC ने इंक्वायरी करी है वो दो हफ्ते के अंदर ख़त्म करी जाए और उसको सुपरवाइज एक रिटायर्ड जज सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस ए के पटनायक करेंगे। दो हफ्ते के अंदर उसकी रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट को पेश करनी है। दूसरा, उन्होंने बोला है कि जिन जिन सज्जन को, श्री Nageshwara Rao को जो डायरेक्टर, एक्टिंग डायरेक्टर बनाया गया है, वो कोई मेजर फैसला, कोई पॉलिसी डिसीजन अब नहीं लेंगे और उनके जितने भी डिसीजंस अभी तक थे, जो फेरबदल किए गए, जो ऑफिसर्स का ट्रांसफ़र किया गया, पोस्टिंग करी गई, सब सील्ड कवर में सुप्रीम कोर्ट के सामने सरकार को रखने होंगे और इस मामले की अगली सुनवाई कोर्ट 12 नवंबर को करेगा और उसके बाद आगे के आदेश देगा।
सर अस्थाना जो थे वो भी सुप्रीम कोर्ट पहुँचे उस पर क्या कहना?
अस्थाना की तो अस्थाना की तरफ से Mukul Rohatagi बोल रहे थे, लेकिन उन्होंने बोला कि तुम्हारी तो कोई पिटीशन नहीं है, जब तुम्हारी पिटीशन होगी उससे पहले हम नहीं सुन सकते।